चैलेंज करके कहता हूं, और तुम्हारी ऐसी की तैसी, आओ मेरे साथ बैर करो। पन्नू को कहता हूं, छतर मुर्गा, छतर मुर्ग कहते हैं इसको, सिर पे वाल नहीं, दाढ़ी कटी हुई खालिस्तान बनाएंगे, तुम्हारी ऐसी की तैसी। कहां तूने अमृत छका हो भगौड़े, अमृतसर के पंजाब के भगौड़े, तेरी ऐसी की तैसी। तुम्हें तो कई बार जवाब दिया। इनको मैं कहना चाहता हूं, लक्ष्मण रेखा पार करने की कोशिश ना करें। लक्ष्मण रेखा पार करोगे उसका जवाब पूरा टका के दिया जाएगा। लो, पहले भी कहता था, आज भी कहता हूं, और चंद इस कौम के गदारों, चंद इस भारत मां के गदारों, इस भारत माता की पीठ पे छुरा मारने वालों, खालिस्तान ना कभी बना था, ना बनेगा, ना बनने देंगे। बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह एमएस बिट्टा के टूटे जख्मी शरीर से जहां हमारी लाशों में गुजर जाएगा। प्रथम राष्ट्र था, प्रथम राष्ट्र है, प्रथम राष्ट्र आज का रहेगा। और यहां तक ट्रूडो का सवाल है, इसको कह देना चाहते हैं ये आज का भारत है। जी ट्वेंटी इसने खुद अपनी आंखों से देख ली होगी। क्या हमारे देश के अंदर को कनाडा को तोड़ने वाला, जर्मनी को तोड़ने वाला, अमेरिका को तोड़ने वाला, पाकिस्तान को तोड़ने वाला भी, चलो मैं मान लूं अपने दुश्मन देश में अगर कोई हो तो क्या हम उसको शेल्टर दिया? हिंदुस्तान ने, भारत ने कभी उसको शेल्टर नहीं दिया। और मैं ट्रूडो को कहना चाहता हूं, <clears throat> वहां की सरकार को कहना चाहता हूं, ये अजगर जैसे सांप हैं, ये किसी के नहीं है। ये चंद खालिस्तानी अजगर जैसे सांप हैं, इनके ऊपर कंट्रोल कर लोगे कर लोगे, नहीं करोगे देखो पाकिस्तान आज आपके सामने है। अपने ही घेरे में अपने ही अजगर ने उनको, आईएसआई ने उनको ख़त्म करके रख दिया। आपको भी कर देंगे वोट की खातर, सत्ता की खातर। किसी दूसरे मुल्क के अंदर अमन शांति को तोड़ने की मत कोशिश करो। हम किसी के साथ झगड़ा नहीं चाहते, हम किसी के नहीं चाहते किसी के मानवता के दुश्मन देश के अंदर भी कोई नुकसान हो, पर हाँ हमारे देश को, को तोड़ने की कोशिश करेगा, उनको शेल्टर देने की कोशिश करेगा, हिंदुस्तान उसके लिए तैयार खड़ा है। और खालिस्तानियों आप समझ जाओ, ये आज का भारत अगर खालिस्तान की बात करनी है तो हिंदुस्तान के अंदर करो। हमारी आबादी दो परसेंट, हमें तो कभी महसूस नहीं हुआ। मैं तो ना कभी सनातनी, ना तो कभी मैं कहता हूँ मिनॉरिटी, मैं तो एक भारतीय हूँ। मेरे अंदर तो एक ही नारा गर्म खून से बम्बों से निकलता है, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदे मातरम। आपके अंदर इतना अहंकार हो गया?
नमस्कार, स्वागत है आपका Pyara Hindustan पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन। और आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद हैं जिंदा शहीद M S Bitta sir. Sir से आज हम कई पहलुओं पर बात करेंगे, जिस तरीके से कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने खालिस्तानियों के समर्थन में आकर हरदीप सिंह निज्जर, जो कि एक खालिस्तानी आतंकवादी है, उसकी हत्या का इल्जाम आरोप जो है वो भारतीय एजेंसियों पर लगाया है।
एक तरफ 2024 में होने वाले हैं लोकसभा के चुनाव, तो वहीं दूसरी तरफ अभी भारत में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की है। क्या ये तमाम कारण हैं जिसकी वजह से आज पाकिस्तान के द्वारा की गई गलतियों को फिर एक बार दोहरा रहा है कनाडा, जिस तरीके से खालिस्तानी आतंकियों को समर्थन किया जा रहा है? इस पूरे मामले पर विस्तार से बात करते हैं सर से। सर, अभी भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की है, जिस तरीके से भारत ने विश्व भर में एक मैसेज दिया है और उसके बाद कनाडा के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार यानी कि हमारी एजेंसियों पर सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं।
आपने देखा होगा पिछले काफी समय से यूके के अंदर, कनाडा के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, जर्मनी के अंदर तिरंगे झंडे का अपमान बार बार हो रहा है। यह तिरंगा झंडा किसी एक कौम और मजहब का नहीं है। यह तिरंगा झंडा हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाइयों के जलियांवाला बाग के अंदर खून से बना हुआ तिरंगा झंडा। और शहीद आजम भगत सिंह जिसने भारत माँ को आज़ाद कराने के लिए फांसी के रस्से को हंस हंस के चूमा था, उसको आतंकवादी कहा जाता है। और भारत माँ जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाइयों का देश, सेकुलर देश, उसको गंदी भाषा का प्रयोग किया जाता है। और भारत फिर भी चुप रहता है। आज नहीं कल नहीं, टोरंटो को, अमेरिका को, सबको कहते कि इनके ऊपर लगाम लगाओ। सब लगाम, सबने लगाम लगाई, ऑस्ट्रेलिया ने लगाम लगाई, पर कनाडा जिस देश से आज से कई वर्ष पहले एक प्लेन को उड़ा दिया गया, 300 से ऊपर उन यात्री उड़ गए, उनका क्या कसूर था? टोरंटो को कहना चाह, पूछना चाहता हूं क्या कसूर था? खालिस्तानियों को पूछना चाहता हूं क्या कसूर था? छोटे छोटे बच्चे, पाँच पाँच साल के बच्चे, दस साल के बच्चे माँ बाप ने भेजे थे अपने परिवार को भेजने के लिए, वो बच्चे माँ बाप को नहीं मिल सके। क्या यह सिख कौम की मानवता है? सिख कौम की मानवता मानी जाती है मजलूमों की रक्षा करना। कभी वो वक्त था, माँ कहती थी दो बच्चे होंगे, एक को सरदार बनाऊंगी, और पिता कहता था, माँ कहती थी ट्रेन और बस के अंदर सरदार साहब बैठ गए, अब हमें कोई फिक्र नहीं। ये सिख कौम की पहचान थी। किसने बनाई पहचान? गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर चांदनी चौक अपने शीश को निछावर कर दिया। अकेले हिंदू के लिए नहीं, मुसलमान के लिए भी, ईसाई के लिए भी, कि इस भारत के अंदर, इस देश के अंदर मजलूमों के साथ बुरा करेगा, हम अपने शीश को निछा। ये सिख कौम की पहचान इन बदमाशों ने, इन गुंडों ने, इन खालिस्तानियों ने, चंद खालिस्तानियों ने हमारी पहचान बना दी तलबानी।
बॉर्डर के ऊपर, सिद्धू बॉर्डर के ऊपर उल्टा लटकाओ दो। तिलबानी भी नहीं ऐसे करते थे। पटियाला के अंदर दस्तार सुंदर पवित्र पहनो, पुलिस वाले का हाथ दो। अमृतपाल खालिस्तान के नारे देने वाला कनाडा से सपोर्ट उसको सारी कुछ गुरु ग्रंथ साहब को ढाल बना के अपमान कर जाते हैं। रोज धमकियाँ देते हैं, हम सबको धमकियाँ देते हैं, बोलना बंद करो मार देंगे तुम्हारी। और इनको मैं जाके कहना चाहता हूँ, जब हमारा जीवन जाएगा ना बम्बो गोलियों से, आगे भी चौदह बार हमले किए हैं ना, आज चालीस साल से लड़ रहे हैं ना, हमारा जब जीवन जाएगा ना, याद रखना इस राष्ट्र के लिए, इस भारत माँ के लिए, इस हिंदू मुसलमान सिख ईसाई के तिरंगे झंडे की रक्षा करते हुए आखिर में यही आवाज निकलेगी, गर्म खून से, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदे मातरम। लो, पहले भी कहता था, आज भी कहता हूं, और चंद इस सिख कौम के गदारों, चंद इस भारत माँ के गदारों, इस भारत माता की पीठ पे छुरा मारने वालों, खालिस्तान ना कभी बना था, ना बनेगा, ना बनने देंगे, बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह एमएस बिट्टा के टूटे जख्मी शरीर से जहां हमारी लाशों में गुजर जाएगा। प्रथम राष्ट्र था, प्रथम राष्ट्र है, प्रथम राष्ट्र आज का रहेगा। और यहां तक टोटो का सवाल है, इसको कह देना चाहते हैं ये आज का भारत है। जी ट्वेंटी इसने खुद अपनी आंखों से देख ली होगी। क्या हमारे देश के अंदर को कनाडा को तोड़ने वाला, जर्मनी को तोड़ने वाला, अमेरिका को तोड़ने वाला, पाकिस्तान को तोड़ने वाला भी, चलो मैं मान लूं अपने दुश्मन देश में अगर कोई हो तो क्या हम उसको शेल्टर दिया? हिंदुस्तान ने, भारत ने कभी उसको शेल्टर नहीं दिया। उन्होंने एक बात कही हमारे हिंदुस्तान के बार बार प्रधानमंत्री जी ने, पाकिस्तान में नवाज शरीफ को मिले प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद, हम भी शांति चाहते, आप भी शांति चाहो। हमने जंग का रास्ता छोड़ा, हमने लड़ाइयां छोड़ी, हम भारत को कहां ले गए? आज यूक्रेन के अंदर, रशिया यूक्रेन की लड़ाई के अंदर पाकिस्तान के बच्चे तिरंगा झंडा पकड़ के, बांग्लादेश के बच्चे तिरंगा झंडा पकड़ के, नेपाल के बच्चे और बांग्लादेश के बच्चे, दुनिया के बच्चे तिरंगा झंडा दिखा करके जिंदा वापस आ जाते हैं। और पाकिस्तान में माँ बाप कहते हैं मोदी जी ना होते, तिरंगा झंडा ना होता, हम जिंदा वापस ना आते। क्योंकि भारत ने झगड़े का रास्ता छोड़ करके एक राष्ट्र को तरक्की की तरफ लेके गए, तो चंद्रमा तक पहुंच गए ना हम, चंद्रमा तक पहुंच गए, तीसरे देश में हम आ गए। जी ट्वेंटी हमने कर लिया, इस भारत हो गई बीजेपी, अपन क्या लेना बीजेपी से, भारत प्रथम राष्ट्र भारत हमने किया ना।
ये भारत की पहचान है। और पाकिस्तान कहाँ है आज? भूखा नंगा जो खालिस्तानियों को फंडिंग करता है, भूखा नंगा पाकिस्तान है ना। पॉलिटिकल लड़ाइयाँ, झगड़े, फसाद, कहाँ चला गया पाकिस्तान? हमने तो नहीं जी ट्वेंटी पे उसको बुलाया, पर बुरी दुनिया आई, नेपाल आया, बांग्लादेश आया, सारे श्रीलंका आया। ये आज देश की हमारी, हम उस स्थिति पे खड़े, हम जंग नहीं चाहते, हम किसी के साथ झगड़ा नहीं चाहते, हम किसी के नहीं चाहते किसी के मानवता के दुश्मन देश के अंदर भी कोई नुकसान हो। पर हाँ, हमारे देश को, को तोड़ने की कोशिश करेगा, उनको शेल्टर देने की कोशिश करेगा, हिंदुस्तान उसके लिए तैयार खड़ा है। और खालिस्तानियों, आप समझ जाओ, ये आज का भारत अगर खालिस्तान की बात करनी है तो हिंदुस्तान के अंदर करो। और दूसरा मैं कहना चाहूँगा, खालिस्तान की जब आवाज़ उठे, जब छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का कत्लेआम हुए, उन्नीस हज़ार हिंदू भाइयों का कत्लेआम किया, सिख कौम को बदनाम किया, हमारी पगड़ी को लहू लोहान कर दिया, बड़ी मुश्किल से हमने पगड़ी से अपनी दोबारा साफ सुथरी करके इज्जत बनाई, आपने पगड़ी के ऊपर उंगल उठा दी। सिख कौम के लोग क्यों ना बोले? ये बहुत बड़ा प्रश्न, बड़ा सवाल है। बोले तो ये तो फिरका प्रस्त है, हिंदू बोले तू तो हिंदू है, कोई और बोले तो तू तो फलाना है। अरे सिख समाज क्यों ना बोले? गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियां पूरे हिंदुस्तान की, सारे संगत बुलाएं, आपके मीडिया को बुलाएं, इनका जवाब दें। पंजाब के बाहर की बात कर रहा हूं, अगर देश दिल के अंदर देश प्रति जज्बा है, हम खालिस्तानियों के खिलाफ हैं। हम ये भूखे नंगे पाकिस्तान से मिलने वाले के उन खालिस्तानियों के खिलाफ हैं जो हमारी कौम को बदनाम करते हैं, जो हमारे लिए रोज़ समस्या पैदा करते हैं। इनकी गलतियों से चौरासी के दंगे हुए। हम दोबारा ये कोई इतिहास नहीं देखना चाहते कि गलतियां ये करें, भुगतें वो। गलतियां इन्होंने की थी, छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का कत्लेआम इन्होंने किया था, उन्नीस हज़ार हिंदू भाइयों का कत्लेआम किया था, पंजाब के गांव के गांव खाली कराए थे इन्होंने, और ब्लू स्टार ऑपरेशन इनकी गलतियों से हुआ। मारी इंदिरा गांधी इन्होंने, नजायज सिख कौम जिनका कोई ए के फोर्टी सेवन आतंकवाद से तल्लुक नहीं, पूरे हिंदुस्तान से उनके घरों के घर आग लगा दी, तबाह कर दी। कौन है जिम्मेदार? ये लोग जिम्मेदार है। इतनी प्यारी कौम, इतनी मार्शल कौम, हरमंदर साहब का इतिहास सामने है। एक सौ कितने करोड़ जनता वहाँ पे सिर झुकाती है रोज। बीस परसेंट हम सरदार, अस्सी परसेंट हिंदू समाज, ईसाई सब वहाँ पे सिर झुकाते हैं। मेरे पास हर कौम के मज़हब के लोग कहते हैं हरमंदर साहब मत्था टेकना है मुझे करा दो। कोई गोवा से कहता है, कोई कर्नाटका से कहता है, कोई ईसाई धर्म है। अभी पीछे ईसाई धर्म के लोग थे, हम बच्चों को वहाँ मत्था टिकाना है। हिंदू धर्म के लोग हम वहाँ मत्था टेकना है, मुसलमान हम मत्था टेकना है। आप में इतना अहंकार आ गया? हम दो परसेंट, हमारी आबादी दो परसेंट, हमें तो कभी महसूस नहीं हुआ। मैं तो ना कभी सनातनी, ना तो कभी मैं कहता हूँ मिनॉरिटी, मैं तो एक भारतीय हूँ। मेरे अंदर तो एक ही नारा गर्म खून से बम्बों से निकलता है, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदे मातरम। आपके अंदर इतना अहंकार हो गया? जिस देश को जिस सिख कौम को देश ने हिंदुस्तान के पहले डिफेंस मिनिस्टर दिए सरदार दिलबाग सिंह जी, जिनको दिए पहले फॉरेन मिनिस्टर आज़ादी के बाद पहले विश्वास, सिख कौम के ऊपर विश्वास, पहला डिफेंस मिनिस्टर सरदार दिलबाग सिंह जी। ये बड़ी जरूरी बात बता रहा हूं। और फॉरेन मिनिस्टर सरदार स्वर्ण सिंह, दो दो मंत्री, और हिंदुस्तान के prime minister doctor Manmohan Singh दस साल, हिंदुस्तान के आर्मी चीफ जगजीत सिंह अरोड़ा, हिंदुस्तान के एयर मार्शल अर्जन सिंह, हिंदुस्तान के एयर मार्शल धनोआ जी, हिंदुस्तान के नेवी चीफ बराड़ साहब, हिंदुस्तान के जे जे सिंह आर्मी चीफ, हिंदुस्तान के सरदार विक्रम सिंह आर्मी चीफ, हिंदुस्तान के chief justice of India Sardar Kuldeep Singh और खैरा साहब, हिंदुस्तान के सीबीआई के चीफ सरदार जोगिंदर सिंह, हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ज्ञानी जैल सिंह, हिंदुस्तान के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर सरदार बूटा सिंह। ये हिंदुस्तान को दो परसेंट को दिया, ना ईसाई ने गिला किया, ना मुसलमान ने किया, ना हिंदू ने किया। ਅਸੀਂ सरदार ने, अरे सरदार बनो ना, जगजीत सिंह अरोड़ा जैसे सरदार बनो, एयर मार्शल अर्जुन सिंह जैसे सरदार बनो, बनो बग्गा जी जैसे जो इस वक्त अमेरिका के अंदर वर्ल्ड बैंक के चेयरमैन है, बनो ना। सिख कौम की इज्जत बने, ये सिख कौम की पहचान मत बनाओ। सुंदर दस्तारे जो गुरु महाराज ने अपने तपो जपों से कुर्बानियों से सजाई कि हम तो वाले हैं, हम तो ए के फोर्टी सेवन चला के मारेंगे, अगर बिट्टा हमारे खिलाफ बोलेगा हम तो पहले की तरह इसकी एक टांग को दूसरे को भी सारे शरीर को उड़ा देंगे। अरे याद रखो, यह शरीर में बम्बों से बचा हुआ शरीर का हिस्सा जब शरीर के चिथड़े चिथड़े उड़ेंगे ना, हर तुपके से, हर खून से, हर नस से, मुझे पता है बम चलाएंगे, बहुत बड़े बम चलाते हैं, चलाएंगे, हर नस से आवाज निकलती रहेगी। मुख
सर, इसी के साथ ये सवाल भी कॉमन जो है वो काफी ज्यादा उठ रहा है कि एक तरफ कनाडा के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारी एजेंसियों को टारगेट कर रहे हैं और वहीं सर दूसरी, दूसरा सवाल ये भी है कि जॉर्ज सोरोस के साथ जो हमेशा भारत के खिलाफ जहर उगलता है उसके साथ भी एक तस्वीर जो है वो वायरल हो रही है, जस्टिन ट्रूडो और जॉर्ज सोरोस।
देखो जी, दो बातें। पंजाब के हालात क्यों खराब हुए? पंजाब की गंदी पॉलिटिक्स, पंजाब की वोट बैंक की पॉलिटिक्स, पंजाब के अंदर धर्म की गंदी ठेकेदारी, गंदी राजनीति। सदा राज करेंगे, सदा राज करते करते क्या हुआ, पंजाब निकल गया, अजगर की तरह खत्म हो गया पंजाब। जवानी कनाडा में चली गई, अमेरिका में चली गई, दो दो एकड़ जमीन बेच के माँ बाप ने बेच दिया, वहां मजदूरी करते हैं कई, कई तो अच्छे काम करते, कई मजदूरी करते हैं, कई इनके ग्रुप में ही शामिल हो गए। कुछ पंजाब के अंदर नार्को टेररिज्म के शिकार हो गए, कुछ खालिस्तानियों के साथ मिल गए। ये हम राजनीतिक लोगों ने और वहां के धर्म के ठेकेदारों ने किया और अभी तक वो खेल जारी है। और वही खेल कनाडा तक का प्रधानमंत्री वोट बैंक की खातर, खालिस्तानियों की वोट लेने की खातर वही गंदे खेल रहा है। और मैं ट्रूडो को कहना चाहता हूं, <clears throat> वहां की सरकार को कहना चाहता हूं, ये अजगर जैसे सांप हैं, ये किसी के नहीं है। ये चंद खालिस्तानी अजगर जैसे सांप हैं, इनके ऊपर कंट्रोल कर लोगे कर लोगे, नहीं करोगे देखो पाकिस्तान आज आपके सामने है। अपने ही घेरे में अपने ही अजगर ने उनको, आईएसआई ने उनको ख़त्म करके रख दिया। आपको भी कर देंगे वोट की खातर, सत्ता की खातर। किसी दूसरे मुल्क के अंदर अमन शांति को तोड़ने की मत कोशिश करो, इस देश को तोड़ने की साजिश मत करो। ये आज का भारत है, याद रखना, ये आज का भारत है। एक इजराइल जो जाके घुस के बदले लेता है, दूसरा है ये इजराइल के बाद भारत। सब्र किया है, सब्र करेंगे। सब्र हमने कश्मीर में भी किया था, पर उदाहरण देना चाहता हूं, जब सब्र तोड़ा था, हमारे बताली जवान शहीद किए थे पुलवामा में, फिर 370 धारा भी हटी थी, फिर पाकिस्तान में घुस के बालाकोट भी किया था, 500 आतंकवादियों की भी था। ये आज का भारत मैं उदाहरण देना चाहता हूं, हम जंग जुंग की बात नहीं है, पर अगर हमारे देश को तोड़ने की कोशिश करेगा उसके लिए फौज क्या, वर्दी क्या, वर्दी के बगैर एमएस बिट्टा जैसे करोड़ों करोड़ों दुनिया में हाजिर हैं जो भारत माता के चरणों में अपनी जीवन देने के लिए तैयार रहेंगे।
आ, सर, अभी आपने जिक्र किया कि राजनीति के चलते जो है वो भारत को टारगेट किया जा रहा है या फिर भारत पर सवाल उठा रहे हैं कनाडा के प्रधानमंत्री, तो क्या ऐसा तो नहीं है कि इस गंदी राजनीति के चलते वो कनाडा को खालिस्तान बना दे?
मेरी बात सुनो, ये मैं देखो, फिर मैं बार बार वो मेरे से, मेरे अंदर से बात निकली है, खालिस्तान न कभी बना था, न कभी बनेगा, न बनने देंगे।
सर,
ये मैं, मैं एक आम व्यक्ति हूँ, पर मैं बम्बों गोलियों से बोनस की ज़िंदगी पे, टूटे हुए शरीर पे मैं एक उदाहरण हूँ, मैं एक मिसाल हूँ, मैं चीज़ बोलता हूँ। अब निज्जर की जगह पे कोई और होता, कोई राष्ट्रभक्त होता, कोई साइंटिस्ट होता, उसको कोई ऐसे मार देता तो सवाल उठाना भारत के नहीं पूरी दुनिया में लाजमी था। अरे एक पंजाब से हजारों बहनों के सुहाग उजाड़ के, हजारों बच्चों को यतीम करके, जिस सरदार के सिर में पगड़ी भी नहीं थी, कोई ईसाई था सिर पे पगड़ी नहीं थी, कोई मुस्लिम था सिर पे कुछ नहीं था, उसको हिंदू समझ के आपने मार दिया।
गाँव के गाँव खाली करा दिए। को माँ के लिए, पत्नी के लिए, बच्चों के लिए, पिता के लिए रोटी कमाने निकला था, हाथ में उसके कोई हथियार नहीं, कोई तरछूल नहीं, कोई बंदूक नहीं। आपने देखा ये हिंदू है थार थार थार, ये सरदार नहीं है थार थार थार। ये मानवता है बदमाशो आपकी। वो लोग यहाँ से देशों में शरण ले लें और वहाँ पे कोई जब तिरंगे झंडे का अपमान हुआ, जब भारत माँ को गाली दी, जब भगत सिंह को आतंकवादी कहा, जब फुटबॉल लेकर के पैरों से तिरंगे झंडे को रोदा गया, जो हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों का तिरंगा झंडा कोई देशभक्त निकला होगा, कोई मेरे जैसा पागल निकला होगा? यार जी के क्या करना है, मेरे तिरंगे झंडे का अपमान कर दिया, जी के क्या करना है, मेरे भगत सिंह को आज़ादी लेके दी, उन्होंने आतंक में क्या जी के करना है, इस भारत को गाली गलौज कर दिया, मैंने जी के क्या करना है, जहाँ इनकी अपनी लड़ाई होगी, भारत का इसमें क्या लेना देना। क्या भारत के लोग इतने कमजोर हैं कि अपने तिरंगे झंडे का अपमान कर लेंगे? क्या भारत के इतने लोग कमजोर हैं कि भारत माँ को गाली दे गा, गाली सुन लेंगे? एक लक्ष्मण रेखा होती है। मैं फिर कहना चाहूंगा इन खालिस्तानियों को के कहता हूं, और तुम्हारी आओ मेरे साथ बैर करो, पन्नू को कहता हूं, छतर मुर्गा, छतर मुर्ग कहते हैं इसको, सिर पे बाल नहीं, दाढ़ी कटी हुई खालिस्तान बनाएंगे तुम्हारी। कहा तूने अमृत छका है भगौड़े, अमृतसर के पंजाब के भगौड़े, तेरी तुम्हें तो कई बार जवाब दिया। इनको मैं कहना चाहता हूं, लक्ष्मण रेखा पार करने की कोशिश ना करें। लक्ष्मण रेखा पार करोगे उसका जवाब पूरा टका के दिया जाएगा। मुझे पता है आगे भी मेरे पे हमला किया था, आपकी कनाडा से प्लानिंग हुई थी दिल्ली के अंदर, कर लेना जितनी मर्जी प्लानिंग, देते हैं धमकियां दो। अब तो हमने जीवन पूरा कर लिया, अब तो जाना चाहते हैं अपन, पर जाएंगे ना इस भारत माँ के लिए, को कुर्बानी शहादत दे के नहीं जाएंगे। इस भारत माँ को, नई जनरेशन को, दुनिया के अंदर सच्चे भारतीय को शरीर का टुकड़ा टुकड़ा हमारा इस राष्ट्र के लिए काम आएगा। बिट्टा जाएगा, मरेगा, हजारों बिट्टा तैयार होंगे, याद रखना। आपको नहीं, आप लक्ष्मण रेखा पार ना करो। हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री सिख कौम के आगे सिर झुकाते थे, सिर झुकाते हैं और उनका सिर झुकता रहेगा। लाल किला के तिरंगे झंडे की अपमानित तस्वीर, एक तरफ राष्ट्रपति तिरंगा झंडा, एक तरफ पीएम साथ, सामने उसके तिरंगे झंडे का अपमान हो रहा है। सिर्फ तिरंगे झंडे को अगर अपमान को सहन किया है, सिर्फ इस पगड़ी के कारण किया है। मेरे सरदार भाई पे गोली ना चले, मेरे सरदार भाई पे लाठी ना चले, गोलियां खा लेना, पैरों पे रोल रुल जाना और पुलिस वालों को रोदा, पर किसी को गोली नहीं चली। ये हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री करतारपुर साहब खोला, ये चंद खालिस्तानियों को ननकाना साहब पाकिस्तान से लाके दे देंगे ना नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने गाली ही देनी है, इन्होंने गंद ही बोलना है। कहाँ पवित्र वाणी सिख कौम की?
शांति मिल जाती है। कहाँ ये गाली और गंद देने वाले को कहना वो, वो पंजाब का फलाना कहते गाली देने की आदत है। ये हमारी पहचान गंदी गाली, गंदी बकवास इन चंद लोगों ने बना दी। हमारी ये पहचान पगड़ी की इन बदमाशों ने बना दी। तुम्हारी
और सर, मेरा एक लास्ट सवाल है कि आज भारत की ताकत को जो है वो विश्व जान रहा है और कनाडा के प्रधानमंत्री के बयान के बाद जहां भारत ने मुंहतोड़ जवाब जो है वो कनाडा को दिया है और वहीं देश की कोई भी शक्ति जो है, कोई भी देश जो है वो आज सपोर्ट नहीं कर रहा है कनाडा को, बल्कि यूके के प्राइम मिनिस्टर ने तो ये भी कह दिया है कि हम जो है वो खालिस्तान को टॉलरेट करेंगे ही नहीं।
देखो, यूके के अंदर मैं मान नहीं सकता था, अपमान तिरंगे झंडे का हुआ। हमारे प्रधानमंत्री ने उसी वक्त यूके की एम्बेसी को कहा सामान उठाओ, बोरी बिस्तरा उठाओ जाओ। अब कनाडा को कह दिया। अब यूके के प्रधानमंत्री यहाँ आए, उन्होंने यहाँ हिंदुस्तान के कल्चर को देखा, संस्कृति देखी और वहाँ जाके उन्होंने एक्शन लिया। यही ट्रूडो को करना चाहिए था। जब 370 धारा हटी, क्या पाकिस्तान के साथ को खड़ा हुआ? इसका मतलब हजारों जवानों की जो शहादत हुई, लाखों लोग शहीद हुए, पार्लियामेंट पे हमला, छब्बीस ग्यारह की घटना, हिंदुस्तान के अंदर जगह जगह ब्लास्ट, इसका मतलब वो पॉलिटिकल पार्टियां जिम्मेदार थी। उस वक्त भी अगर हमारी फॉरेन पॉलिसी मजबूत होती तो आज जवानों की शहादत ना होती। आप जवानों की शहादत होती पहले तो, तो नहीं होती, तिरंगे झंडे का अपमान नहीं होता। अगर 370 धारा हट सकती है और दुनिया हमारे साथ खड़ी हो सकती है, दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी नहीं हो सकती। और इस खालिस्तान के मुद्दे के ऊपर पूरी दुनिया, पूरी यूनाइटेड नेशन हिंदुस्तान के साथ, भारत माँ के साथ, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ खड़ी थी। 370 धारा के बाद खड़ी थी, खड़ी है, खड़ी रहेगी, क्योंकि हिंदुस्तान दूसरे देशों में जाके घुसपैठ करके किसी का नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करता। कहता महात्मा गांधी की पॉलिसी, तुम भी खुश रहो हम भी खुश रहें, तुम भी आबाद रहो हम भी आबाद रहें।